हलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल लीगल हेल्पिन हिंदी फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPC के सेक्षन 144 के बारे में अपनी पिछली दो वीडियो में हमने जाना था IPC के सेक्षन 141, 142 और 143 के बारे में जो की Indian Penal Code 1860 के Chapter 8 में सेक्षन 141 से 160 तक बताए कए हैं जो की बात करते हैं Offense Against the Public Transquality के बारे में यानि की ऐसे अपराथ जो हमारे समाच की शान्ती को भंक करते हैं IPC की धारा 144 हमें ये बताती है कि ऐसा कोई वेक्ती जब किसी Unlawful Assembly में शामिल होता है जिसके पास Deadly Weapons होते हैं तो वो IPC के सेक्षन 144 में डिफाइन होता है तो चलिए बात करते हैं Indian Penal Code सेक्षन 144 के बारे में अगर हम इसकी Definition की बात करें तो ये कहती है कि अगर कोई वेक्ती ये जानते हुए कि वो किसी Unlawful Assembly का हिस्सा होने वाला है सदसे बनने वाला है उसके पास किसी भी तरह के Deadly Weapons होते हैं ऐसे Weapons जिन से वार करने पर किसी वेक्ती के मृत्य हो सकती है लाइक कोई चाकू, पिस्टल या बंदूक ऐसा कोई भी हतियार जिसको इस्तेमाल करने से किसी की जानमाल को खत्रा हो तो इस तरह के हतियारों को लेकर अगर कोई वेक्ती किसी भी अनलौफुल असेम्बली में शामिल होता है तो वो इंडियन पीनल कोट सेक्षन 144 के अंतरगत अपराधी होता है आईपीसी का सेक्षन 144, सेक्षन 141 और 142 से बढ़ा अपराध माना जाता है तो आईपीसी के सेक्षन 144 के अगर हम दंड के प्रोवीजन की बात करें तो इसमें सजा दो साल की होती है और जुर्माना भी लगाया जाता है या फिर दोनों ही लगाए जा सकते है तो फ्रेंस ये था एक छोट असा वीडियो आईपीसी के सेक्षन 144 के बारे में आई हो की ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो की वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करेंगा